नमस्कार दोस्तों, welcome to my YouTube channel State Zob. दोस्तों अगर आप चैनल पर नए आए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा डेली जॉब नोटिफिकेशन के लिए। दोस्तों छोटी यूट्यूबर हूँ, आपकी एक सब्सक्राइब मेरे लिए मोटिवेशन की तरह काम करता है आप लोगों के लिए काम करने का। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा। दोस्तों उड़ीसा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा उड़ीसा पे ग्रुप बी एंड सी के रिक्रूटमेंट होने वाला है। दोस्तों exam name combined graduate level recruitment examination 2024। दोस्तों टोटल वैकेंसी पाँच सौ पचानवे, जिसमें ग्रुप बी पाँच सौ छियासी और ग्रुप सी नौ पोस्ट है। दोस्तों आइए देखते हैं डिटेल्ड नोटिफिकेशन। दोस्तों ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। दोस्तों शुरुआत में यहाँ पर दोस्तों डिपार्टमेंट वाइज वैकेंसी डिटेल दिया हुआ है। दोस्तों आइए नीचे नीचे जाते हैं, डिपार्टमेंट कास्ट वाइज एक साथ देख लेते हैं तो टाइम भी बच जाएगा और काम भी हो जाएगा। दोस्तों पहला पोस्ट है इंस्पेक्टर ऑफ एंडोमेंट्स, जिसका पोस्टिंग होगा दोस्तों कमिश्नर ऑफ एंडोमेंट्स उड़ीसा पर। दोस्तों जिसमें टोटल वैकेंसी 21, महिला के लिए 7 पोस्ट रिजर्व है, जिसमें यूआर कैंडिडेट के लिए 17 पोस्ट, महिला के लिए 5 post, SC BC candidate के लिए पोस्ट नहीं है, एससी कैंडिडेट के लिए 1 पोस्ट, एसटी कैंडिडेट के लिए 3 पोस्ट, जिसमें महिला के लिए 2 पोस्ट एंडोमेंट इंस्पेक्टर की क्षेत्र में। दोस्तों सेकंड पोस्ट है assistant CT and GST officer, posting होगा commissioner of CT and GST Orissa पे। टोटल वैकेंसी 61, जिसमें महिला के लिए 20 पोस्ट रिजर्व है। दोस्तों एकदम लास्ट में टोटल वैकेंसी दिया हुआ है, जिसमें यूआर कैंडिडेट के लिए, जीएसटी ऑफिसर के लिए यूआर कैंडिडेट के लिए 22 पोस्ट, महिला के लिए 7 पोस्ट, एससीबीसी कैंडिडेट के लिए 12 पोस्ट, महिला के लिए 4 पोस्ट, एससी कैंडिडेट के लिए 12 पोस्ट, महिला के लिए 4 पोस्ट, एसटी कैंडिडेट के लिए 15 पोस्ट, महिला के लिए 5 पोस्ट। दोस्तों नेक्स्ट पोस्ट ऑडिटर, जिसका पोस्टिंग होगा commissioner of endowments Orissa. Total vacancy 3, जिसमें महिला के लिए 2 पोस्ट, जिसमें यूआर के लिए 2 पोस्ट, ऑडिटर यूआर के लिए 2 पोस्ट, महिला के लिए 1 पोस्ट और एसटी के लिए 1 पोस्ट, ये महिला के लिए है। ठीक है दोस्तों। फिर ऑडिटर जो कि directorate of fishery fishery department पे पोस्टिंग होने वाला है। टोटल वैकेंसी 6, महिला के लिए 1 पोस्ट, जिसमें यूआर के लिए 3 पोस्ट, महिला के लिए 1 पोस्ट, यानी महिला यूआर महिला के लिए 1 पोस्ट है। और एससीबीसी कैंडिडेट के लिए 1 पोस्ट है, पुरुष एससी 1 पोस्ट, पुरुष एसटी 1 पोस्ट, पुरुष। दोस्तों next post inspector of cooperative society, posting होगा डायरेक्टरेट ऑफ फिशरीज उड़ीसा पे। टोटल वैकेंसी 15, महिला के लिए 5 पोस्ट, जिसमें यूआर के लिए 12 पोस्ट, महिला के लिए 4 पोस्ट, एससीबीसी कैंडिडेट के लिए नहीं है, एससी कैंडिडेट के लिए 2 पोस्ट, महिला के लिए 1 पोस्ट और एसटी कैंडिडेट के लिए 1 पोस्ट, पुरुष के लिए टोटल 15 पोस्ट। दोस्तों जूनियर असिस्टेंट एचओडी, पोस्टिंग होगा कमिश्नरेट ऑफ एंडोमेंट्स उड़ीसा पे। टोटल आठ पोस्ट है, महिला के लिए तीन पोस्ट, जिसमें यूआर के लिए चार पोस्ट, महिला के लिए दो post, S C B C candidate के लिए one post, S C candidate के लिए one post, S T candidate के लिए टू पोस्ट, महिला के लिए वन पोस्ट। दोस्तों नेक्स्ट सात number post junior assistant H O D, जिसका पोस्टिंग होगा डायरेक्टरेट ऑफ फिशरीज में। इसमें यहाँ पर यूआर के लिए टू पोस्ट, महिला के लिए वन पोस्ट और एसटी के लिए one post, total three post, महिला के लिए वन पोस्ट। आठ नंबर पोस्ट दोस्तों junior assistant district officers under the department of water resource, water resource department. दोस्तों पोस्टिंग होगा engineer in chief in W R department of water resource Orissa पे पोस्टिंग होगा। इसमें बहुत ज़्यादा वैकेंसी है दोस्तों जूनियर असिस्टेंट ये ये वाला। यहाँ पर दोस्तों यूआर के लिए 200 पोस्ट है, महिला के लिए छियासठ post, S C B C candidate के लिए 52 पोस्ट, महिला के लिए 17 पोस्ट, 87 पोस्ट है एससी कैंडिडेट के लिए, महिला के लिए 29 पोस्ट, एसटी कैंडिडेट के लिए 130 पोस्ट, महिला के लिए 43 पोस्ट, टोटल चार सौ उनहत्तर पोस्ट और महिला के लिए 155 पोस्ट है जूनियर असिस्टेंट, जो कि वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट में पोस्टिंग होने वाला है। कुल मिलाकर दोस्तों ये ग्रुप बी का वैकेंसी डिटेल है। यहाँ पे यूआर कैंडिडेट के लिए दो सौ बासठ पोस्ट, महिला के लिए सत्तासी पोस्ट अलग अलग डिपार्टमेंट पे, S C B C candidate के लिए छियासठ पोस्ट, महिला के लिए ट्वेंटी वन और एससी के लिए एक सौ चार पोस्ट, महिला के लिए चौंतीस पोस्ट, ग्रुप बी में एक सौ चौवन पोस्ट, एसटी के लिए महिला के लिए बावन पोस्ट, टोटल पाँच सौ छियासी पोस्ट और महिला के लिए एक सौ चौरासी पोस्ट। दोस्तों ये ग्रुप बी का है, ये देखिए ऊपर में जो नोटिफिकेशन डिटेल है ये देखिए group B post name and group B, ठीक है दोस्तों। और लेवल जो सैलरी मिलेगा यहाँ पे लेवल नाइन का पे स्केल मिलेगा दोस्तों, उड़ीसा गवर्नमेंट का लेवल नाइन का सैलरी मिलेगा। ये इंस्पेक्टर ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी और जितना भी जूनियर असिस्टेंट है, जूनियर असिस्टेंट को लेवल फोर का सैलरी मिलेगा दोस्तों। लेवल फोर का सैलरी पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ बेसिक पे स्केल, और लेवल नाइन में दोस्तों मिलेगा बावन हज़ार से लेकर एक लाख छियासठ हज़ार का जो बेसिक पे स्केल है वो आपको मिलेगा। दोस्तों आप लोग एक बार देख लीजिएगा उड़ीसा गवर्नमेंट का जो पे स्केल है अलग अलग आप लोग देख लीजिएगा। तो दोस्तों आप लोगों को कास्ट वाइज वैकेंसी डिटेल और किस डिपार्टमेंट पे कितना वैकेंसी है उम्मीद है आप लोगों को मिल गया होगा। ये ग्रुप बी का है दोस्तों। आइए आप देखते हैं ग्रुप सी का जो नौ पोस्ट है वो कहाँ पर है। दोस्तों ये है ग्रुप सी का नोटिफिकेशन, ये छोटा नोटिफिकेशन है दोस्तों, ऊपर की तरफ नहीं जाते इसलिए जूम करना पड़ेगा। ये है ग्रुप सी का जो नोटिफिकेशन आया है दोस्तों, जूनियर असिस्टेंट, वहाँ पर आपने आठ नंबर पोस्ट तक देखा है, यह देखिए नौ नंबर पोस्ट, ठीक है, ये दो पार्ट में आया है, ठीक है। ये देखिए नौ number post junior assistant H O D, ये दोस्तों आएगा, ये देखिए ये आएगा ग्रुप सी कैटेगरी में, उधर में था ग्रुप बी कैटेगरी, ठीक है। यहाँ पर देखिए, लेकिन यहाँ पे दोस्तों जूनियर असिस्टेंट एचओडी सही है, लेकिन यहाँ पर देखिए वेतन भी कम हो गया, स्केल कम हो गया, देख सकते हैं आप। लेवल फोर उड़ीसा गवर्नमेंट का लेवल फोर, उड़ीसा गवर्नमेंट का अगर लेवल फोर का सैलरी दोस्तों शायद टाइपिंग में गलती हुआ है, लेवल फोर का सैलरी दोस्तों पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ होगा। यहाँ पर उन लोगों का कोई गलती होगा या, या, या फिर उनको लेवल टू लिखना था या फिर लेवल फोर का जो सैलरी है वो ठीक से लिखना था, ठीक है। यहाँ पर जो ये जो उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ का जो स्केल है वो लेवल टू का स्केल होता है। आप लोग एक बार चेक कर लीजिएगा, हो सकता है उन, उनका टाइपिंग में मिस्टेक हो गया हो। दोस्तों यहाँ पर जो पोस्ट है देख सकते हैं आप, नौ number junior assistant H O D, इसका जो पोस्टिंग होगा ग्रुप सी का वो है Gopabandhu, Gopabandhu academy of administration Orissa Bhubaneswar पे। यह इस जूनियर असिस्टेंट का वैकेंसी है। टोटल वैकेंसी पाँच है, जिसमें महिला के लिए एक पोस्ट है और ग्रुप सी है, ठीक है दोस्तों। और नेक्स्ट है जूनियर असिस्टेंट एचओडी, जिसका पोस्टिंग होगा directorate of S C and S T research and training institute जो कि उड़ीसा भुवनेश्वर पे है, वहाँ पर तीन पोस्ट है, महिला के लिए कोई पोस्ट नहीं है, ठीक है दोस्तों। वहाँ पर ग्यारह नंबर पोस्ट आप देख सकते हो, junior assistant office of the excise commissioner, यानी एक्साइज डिपार्टमेंट पे ये पोस्ट होगा, सिर्फ एक ही पोस्ट है जूनियर असिस्टेंट एचओडी का, ठीक है। आप देखते हैं, ये देखिए ये पार्ट करके किया है दोस्तों, नीचे ऊपर में सिर्फ को नोटिफिकेशन बताया, वहाँ पे जैसा बताया था यहाँ पर भी सेम है, ठीक है। यहाँ पर भी कास्ट वाइज दिया हुआ है, ये देखिए जूनियर असिस्टेंट एचओडी जो कि गोपाबंधु एकेडमी में जो होगा पोस्टिंग, यहाँ पर यूआर के लिए टू पोस्ट, महिला के लिए one post, S C B C candidate के लिए वन पोस्ट, एससी के लिए वन पोस्ट, एसटी के लिए one post, total five post और महिला के लिए वन पोस्ट, ठीक है दोस्तों। एच जूनियर असिस्टेंट जो कि directorate of S C and S T research training institute में पोस्टिंग होगा, उस, उसमें यूआर के लिए वन पोस्ट पुरुष के लिए, S C B C candidate के लिए वन पोस्ट पुरुष के लिए, एससी के लिए नहीं है, एसटी के लिए वन पोस्ट है पुरुष के लिए, टोटल थ्री पोस्ट। और दोस्तों junior assistant HOD office जो एक्साइज डिपार्टमेंट होगा वो एक ही पोस्ट है एससी कैंडिडेट के लिए और वो है पुरुष। दोस्तों आप देख सकते हैं वहाँ पे जो नोटिफिकेशन आपने देखा था और इसका देखिए प्लस किया है, ठीक है, टोटल प्लस करके आया है पाँच सौ पचानबे ग्रुप बी एंड सी मिला के, जिसमें महिला के लिए एक सौ पचानबे पोस्ट है, ठीक है दोस्तों। आपको उम्मीद है आपको वैकेंसी डिटेल आप लोगों को मिल गए होगा। दोस्तों ये नोटिफिकेशन का लिंक आप लोगों को मिल जाएगा, आप लोग टेंशन मत कीजिए। दोस्तों अब आते मेन चीज़ जो आपको चाहिए अप्लाई करने के लिए, वो है क्वालिफिकेशन। दोस्तों एडवर्टाइजमेंट नंबर एक हज़ार दो सौ उनचास ओब्लिक ओ एस एस सी, ठीक है। क्वालिफिकेशन जो आपको चाहिए, योग्यता। दोस्तों कैंडिडेट को आपको कोई भी आप किसी भी स्ट्रीम पे आपको ग्रेजुएट होने से ही आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और साथ में आपको चाहिए दोस्तों candidate must have basic computer knowledge. आपका जो बेसिक कंप्यूटर का जो जनरल नॉलेज होता है, नॉर्मल टाइपिंग टूपिंग का, कंप्यूटर ऑन ऑफ का जो जितना है वो आपको नॉर्मल होना चाहिए बेसिक कंप्यूटर नॉलेज। खास करके यहाँ पर दिया गया है इंटरनेट, इंटरनेट का नॉलेज होना चाहिए थोड़ा, knowledge of Microsoft Office and email, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एंड ईमेल का नॉलेज आपके पास होना चाहिए दोस्तों। और एक्स्ट्रा जो एलिजिबिलिटी चाहिए, ये तो गया education qualification, extra qualification, extra qualification जिसमें अदर एलिजिबिलिटी, जिसमें आपको उड़िया लैंग्वेज पढ़ना लिखना बोलना आना चाहिए फ्लुएंटली। साथ में also he and she must have passed middle school examination with Odia language subject. दोस्तों आपको दसवीं तक, क्लास दसवीं तक, मैट्रिक तक कोई भी आपकी पढ़ाई के वक्त में एक उड़िया लैंग्वेज आपकी सब्जेक्ट होना ही चाहिए। या फिर, या फिर दोस्तों अगर आपने क्लास हायर सेकेंडरी कंप्लीट किया है उड़िया लैंग्वेज यानी उड़िया मीडियम से, तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ही एंड she last, तीसरा option, he and she must possess in Odia as a language subject in the final examination of class 7 और एबव। दोस्तों आपको मस्ट होना चाहिए जो आप क्लास सातवीं क्लास का जो एग्ज़ाम दिया है इसमें आपका उड़िया लैंग्वेज का सब्जेक्ट आपके फाइनल एग्ज़ाम में होना ही चाहिए या फिर उसके ऊपर की क्लास में, ठीक है, जो कि स्कूल और education institute by the Odisha government के द्वारा रिकॉग्नाइज किया गया हो। नेक्स्ट पार्ट में अगर आपने दोस्तों लास्ट ऑप्शन में जो बताया, अगर आपने दोस्तों उड़िया लैंग्वेज में मिडिल इंग्लिश में जो अपने स्कूल स्टैंडर्ड में उड़िया लैंग्वेज, अगर आपने सॉरी फ्रेंड्स, अगर आपने उड़िया लैंग्वेज टेस्ट पास किया है किसी भी मिडिल इंग्लिश स्कूल स्टैंडर्ड जो कि school and mass education department Odisha के द्वारा कंडक्ट किया गया हो, तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ये एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन आपके पास होना चाहिए। एज लिमिट दोस्तों 21 से लेकर 38 ईयर 1 जनवरी 2024 के अनुसार। दोस्तों एज रिलैक्सेशन मिलेगा S C B C, S C S T and women को 5 साल का, यानी 43 तक अप्लाई कर सकते हैं आप लोग, 43 ईयर तक। P W D up to 10 year, P W D in the S C S T 10 year in addition to the normal relaxation. Ex serviceman total year of service rendered, ex serviceman के लिए दोस्तों 3 साल। ये देखिए दोस्तों एज लिमिट का प्रावधान यहाँ पे दिया गया है, क्वालिफिकेशन, उसके बाद क्वालिफिकेशन के बाद देखिए एज लिमिट का प्रावधान यहाँ पर रिलैक्सेशन वगैरह किस किस कैसे कैसे दिया जा रहा है यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। आप लोग थोड़ा वीडियो को पोस्ट करके भी देख लीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। दोस्तों job category state government job है, जॉब लोकेशन ऑल ओवर उड़ीसा में कहीं पे भी हो सकता है। दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस प्रीलिम्स होगा, मेंस एग्जाम होगा, ठीक है। प्रीलिम्स पहले दोस्तों मैं आप लोगों को यहाँ पे मैंने जो कलेक्ट किया है डिटेल्स मैं आप लोगों को दे रहा हूँ, ठीक है। ऑफिशियल Notification में सिर्फ कितना नंबर का प्रीलिम्स होगा वही दिया है, ये पैटर्न टाइप नहीं दिया है किस किस मार्क पे कितना होगा, ठीक है। आप देख लीजिए प्रीलिम्स एग्जाम का जो पैटर्न है, एरिथमेटिक्स और न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी एरिथमेटिक पाटी गणित, गणित टोटली गणित का जो मार्क होगा total 45 MCQ 45 mark. Data interpretation 30 MCQ 30 marks, reasoning ability 236 MCQ 36 mark, current event यानी करंट अफेयर्स 18 एमसीक्यू 18 मार्क, कंप्यूटर अवेयरनेस 21 एमसीक्यू 21 मार्क। दोस्तों टोटल 150 एमसीक्यू 150 मार्क, दस एमसीक्यू दस मार्क। आपको टाइम ड्यूरेशन मिलेगा ढाई घंटा, एक घंटा, दो घंटा, 30 मिनट आप लोगों को मिलेगा एग्जाम के लिए। ये प्रीलिम्स का एग्जाम पैटर्न। दोस्तों मेन एग्जाम का जो डेट है, प्रीलिम्स एग्जाम होगा जुलाई टू सितंबर 2024 के बीच में होगा। आप इसे तैयारी शुरू कर दीजिए जिनको भी अप्लाई करना है। ये आप लोगों को एग्जाम पैटर्न मिल गया, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है आप लोग देख लीजिए। दोस्तों मेन एग्जाम जो है वो दिसंबर 2024 को होगा। दोस्तों मेन एग्जाम का सिलेबस ऑफिशियल Notification पे है, मैं आ, मैं आ रहा हूँ आप लोगों को बताने के लिए, लेकिन जो प्रीलिम्स का सिलेबस है वो नहीं दिया है, वो time to time official website में ओपन करेगा, ठीक है। आप लोग टाइम टू टाइम चेक करते रहिएगा, ये ऑफिशियल Notification में ही बोल दिया, मैं आ रहा हूँ दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये है plan of pattern of examination, ठीक है। दो एग्जाम होगा दोस्तों। प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप क्लियर देख सकते हैं, डेढ़ सौ मार्क का प्रिलिमिनरी एग्जाम होगा। ये देखिए, the in indicative syllabus is in annexure C of the advertisement, detailed about the type of question, mode of examination, duration. दोस्तों किस टाइप का क्वेश्चन होगा, मोड ऑफ एग्जामिनेशन यानी एग्जाम इंग्लिश में होगा, हिंदी में होगा, कैसे होगा, duration of the examination, exam का जो ड्यूरेशन होगा, नंबर ऑफ क्वेश्चन, कितना नंबर, कितना क्वेश्चन होगा, सब कुछ will be shared in due to course on the website through notice, यानी नोटिस के जरिए आपको ये टाइम, ये जुलाई से पहले आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट में दे दिया जाएगा, कैसे होगा नहीं होगा। दोस्तों फिर भी मैंने आप लोगों को कलेक्ट करके ये जो एग्जाम पैटर्न है मैं अलग से एक आर्टिकल से आप लोगों के लिए प्रोवाइड किया था, ठीक है। ये जो एग्जाम पैटर्न है दोस्तों प्रीलिम्स का, ये मैं आप लोगों के लिए अलग से एक आर्टिकल से प्रोवाइड किया है ताकि आपको थोड़ा पढ़ने में मदद मिल जाए, क्योंकि अभी तो आप पढ़ाई स्टार्ट करना पड़ेगा ना, आप अप्लाई करोगे तो, क्योंकि कॉम्पिटिटर आजकल बहुत ज़्यादा है, इसलिए अगर आप नौकरी पाना चाहते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई कीजिएगा। दोस्तों उसके बाद आते हैं मेन एग्जामिनेशन। ये देखिए स्टेज टू मेन एग्जामिनेशन, ठीक है। मेन एग्जाम होगा टू पेपर में, टू पेपर होगा 200 मार्क का, ठीक है। पेपर वन में होगा language Odia and English language, and paper two में होगा दोस्तों जनरल स्टडीज़। ये देखिए पेपर टू जनरल स्टडीज़ और यह है पेपर वन उड़िया लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज में होगा, यानी सौ सौ मार्क करके 200 मार्क का मेन एग्जाम होगा। दोस्तों यहाँ पर कुछ, यहाँ पर भी सेम दिया गया है दोस्तों, the question किस प्रकार का होगा, एग्जाम किस प्रकार का होगा, वो ऑफिशियल वेबसाइट में टाइम टू टाइम दे दिया जाएगा, इसलिए आप लोग time to time official website check कीजिए। दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन है मैथमेटिक टेस्ट होगा ऑडिटर पोस्ट में यहाँ पर जो ग्रुप बी में जो ऑडिटर पोस्ट है दोस्तों, ये ऑडिटर पोस्ट में मैथमेटिक्स का टेस्ट होगा और दोस्तों कंप्यूटर स्किल टेस्ट लिया जाएगा मेन एग्जाम में। Auditor post, inspector of endowments, junior assistant, junior assistant जो कि director of under the water resource department में जो पोस्टिंग होगा दोस्तों, यहाँ पर ही तो सबसे ज़्यादा पोस्ट था, चार सौ इकसठ पोस्ट था शायद, वहाँ पे ये कंप्यूटर स्किल टेस्ट लिया जाएगा आप लोगों का। इसलिए आप लोग कंप्यूटर का भी प्रैक्टिस कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, आपका कंप्यूटर टाइपिंग वगैरह लाइए आप लोग। और जो जो सेक्टर बताया था खास करके कंप्यूटर का एम एस ऑफिस शायद और इंटरनेट, ईमेल, ये आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज लीजिए इसमें, ठीक है दोस्तों। ये देखिए मेन एग्जाम का जो सिलेबस है नीचे दिया है दोस्तों, को तो आप लोग यहाँ पर और भी कुछ डायरेक्शंस है एग्जाम के लिए, आप लोग थोड़ा पढ़ लीजिएगा दोस्तों। आजकल ये देखिए क्वालिफाइंग मार्क मिल गया है तो बता ही देता हूँ दोस्तों। ये देखिए नेगेटिव मार्किंग भी दिया है, there will be penalty negative marking for wrong answer marked by the candidate examination costing on multiple choice and the question of the penalty दोस्तों will be one fourth, यानी एक जवाब के लिए पॉइंट टू फाइव मार्क काटा जाएगा, चार गलत जवाब के लिए एक मार्क काटा जाएगा, ठीक है। One third total mark if so fourth, ठीक है दोस्तों। आप लोग यहाँ पर देखते हैं written examination different qualifying mark, ठीक है सर। क्वालिफाइंग मार्क दोस्तों आपका जो पास मार्क है, qualifying mark in a computer skill test will be mathematics test will fifty percent of total. आपको कंप्यूटर स्किल टेस्ट में जितना भी स्किल टेस्ट का जितना पार्ट मार्क्स होगा उसमें आपको फिफ्टी परसेंट पाना होगा। मार्क्स कितना होगा वो आपका ड्यू टाइम में जब सिलेबस आएगा क्लियरली तब वहाँ पर आपको बता दिया जाएगा दोस्तों। बाकी का डिटेल्स आप लोग पढ़ लीजिएगा, आजकल सभी इतना एजुकेटेड हो कि पढ़ के समझ सकते हो, ठीक है। फिर भी कहीं पे अगर आप लोगों का डाउट रहे तो आप लोग मुझे पूछिएगा कमेंट सेक्शन में, मैं कोशिश करूँगा इतने मतलब टाइम निकाल के आप लोगों के लिए वो आंसर देने के लिए। दोस्तों ये देखिए मेरिट लिस्ट कैसे प्रिपेयर किया जाएगा यहाँ पर दिया हुआ है। मेरिट लिस्ट आपको कैसे बताया जाएगा आप लोग थोड़ा पढ़ के देख लीजिएगा, ठीक है। अब आते दोस्तों सिलेबस जो था ना मेन एग्जाम का सिलेबस, मेन एग्जाम का सिलेबस था दोस्तों, मैं ढूंढ रहा हूँ। हाँ ये, ये annexure C the detail syllabus from main examination pattern देख सकते हैं दोस्तों। Detail syllabus preliminary exam, preliminary exam written examination जो होगा एरिथमेटिक्स टेंथ स्टैंडर्ड का, टेंथ स्टैंडर्ड का जो मैंने यहाँ पर आप लोगों को दिया ना दोस्तों। देखिए प्रीलिमिनरी जो मैंने बताया था arithmetic, numerical ability, data interpretation, reasoning ability, current event, computer awareness, ठीक है, ये सभी उधर बताए गए हैं। लेकिन यहाँ पर तो दोस्तों मैंने मार्क दे दिया कितना क्वेश्चन आया कितना क्वेश्चन आया, लेकिन वहाँ पे नहीं दिया है।
टेंथ स्टैंडर्ड का मैथमेटिक्स आएगा दोस्तों। उसके बाद डाटा इंटरप्रिटेशन, जिसमें आपको पढ़ना होगा chart, graph, table, data sufficiency etcetera, ये भी टेंथ स्टैंडर्ड का है दोस्तों। उसके बाद logical reasoning and analytical ability, general mental ability यानी रीजनिंग। उसके बाद करंट इवेंट, नेशनल इवेंट जो मैंने बताया आप लोगों को कितना मार्क्स का पढ़ना है नहीं पढ़ना है वहाँ पर आप लोगों को दे दिया। उसके बाद कंप्यूटर इंटरनेट अवेयरनेस, ठीक है। सिलेबस फॉर मेन एग्जामिनेशन, ये तो आपका प्रीलिम्स का सिलेबस चला गया, अभी मेन एग्जाम, ठीक है। डिटेल सिलेबस, आपका मार्क डिस्ट्रीब्यूशन अलग से नोटिस देके आपको लोगों को बता दिया जाएगा, लेकिन आपको इसी के हिसाब से पढ़ाई करना है। मेन एग्जाम का जो सिलेबस है दोस्तों, Odia language comprehension, Odia language का कॉम्प्रिहेंशन वो भी टेंथ स्टैंडर्ड का आएगा, यानी माध्यमिक स्टैंडर्ड का। उसके बाद language English comprehension plus two standard, यानी ये ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का आएगा दोस्तों। इंग्लिश का जो लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन आएगा वो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का आएगा, मतलब इसका इंग्लिश तो थोड़ा टफ हो, टफ होने वाला है, इसलिए पढ़ाई कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों। प्रेसिस राइटिंग आएगा Odia as well as English, Odia में भी आएगा, इंग्लिश में भी आएगा प्रेसिस राइटिंग, ठीक है। उसके बाद आएगा दोस्तों uses and vocabulary, Odia language में भी आएगा, इंग्लिश में भी आएगा। जो ग्रामर है, वोकाबुलरी इंग्लिश का जो ग्रामर है, आर्टिकल द आर्टिकल प्रीपोजिशन, ये सब जितना भी है वो। उसके बाद दोस्तों पढ़ना है आपको translation from English to Odia and vice versa. दोस्तों आपको इंग्लिश से उड़िया लैंग्वेज में लिखने का एक्सपीरियंस कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा घर में प्रैक्टिस कीजिए, किसी भी इंग्लिश लाइन को पढ़ के आपको उड़िया में लिखने का प्रैक्टिस कीजिए, घर में कोशिश कीजिए। आप कोशिश करेंगे तो आपके दिमाग धीरे धीरे खुलता जाएगा, ठीक है। या फिर यूट्यूब चैनल का सहारा लीजिए, अलग अलग इंग्लिश ग्रामर का ले सकते हैं अगर ग्रामेटिकल में थोड़ा प्रॉब्लम है तो। पेपर टू में दोस्तों जनरल स्टडीज़, ये मेन एग्जाम का पेपर टू है। पेपर वन पेपर टू आपने देखा था, पेपर वन में इंग्लिश लैंग्वेज, उड़िया लैंग्वेज, और पेपर टू में था जनरल स्टडीज़। जनरल स्टडीज़ में दोस्तों आपको पढ़ना होगा Indian constitution, Indian economy, Odisha economy and budget, India and world geography, history of India, history of Odisha, arts and culture with special reference to the Odisha. Odisha का जो आर्ट्स एंड कल्चर है, जितना भी कल्चरल है आपको वो जानना है, क्योंकि वहाँ से एम सी क्यू ज़्यादा होते हैं स्टेट के हिसाब से। दोस्तों general issues of environment and climate change class two standard, ये क्लास टू स्टैंडर्ड का आपको पढ़ना है। एनवायरनमेंट साइंस जो पढ़ना है, एनवायरनमेंट एंड क्लाइमेट चेंज का, वो ट्वेल्व स्टैंडर्ड का पढ़ना है। दोस्तों detail syllabus of computer skills test जो लिया जाएगा आप लोगों के लिए मेन एग्जाम में, आप देख सकते हैं क्या पढ़ना होगा आपको। Computer fund fundamentals, fundamentals, M S Windows, office software, word processing, M S Word यानी M S Word, spreading spreadsheet यानी एम एस एक्सेल, उसके बाद प्रेजेंटेशन, स्लाइड वेयर यानी M S PowerPoint, database यानी M S Access, use of the internet service available on the internet, basis networking concept, communication technology, ये आपको जानना होगा कंप्यूटर से। दोस्तों सिलेबस, अभी मैथमेटिक्स का जो सिलेबस है, सिलेबस फॉर मैथमेटिक्स आपको पढ़ना होगा arithmetics, algebra, statistics and probability, mensuration, all secondary school level, all जो क्लास ट्वेल्व लेवल का है आपको पढ़ना होगा, ठीक है। तो ये तो आप लोगों को मिल गया दोस्तों सिलेबस, एग्जाम पैटर्न किस प्रकार का होगा, आपको कैसे पढ़ाई करना है, आपको आइडिया आ गया होगा। दोस्तों ये देखिए आप लोगों को जो अप्लाई ऑनलाइन करना होगा कब से स्टार्ट होना होगा, दोस्तों आप लोगों को ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन भी करना होगा, उसके बाद पहले ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होगा आप लोगों को ऑनलाइन अप्लाई करने से पहले, क्योंकि रजिस्ट्रेशन नंबर शायद online application form fill up करते वक्त आपका रजिस्ट्रेशन नंबर ज़रूर मांगेगा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का। तो रजिस्ट्रेशन और अप्लाई सेम डे में स्टार्ट होगा, लेकिन आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा ऑनलाइन। ये पाँच अप्रैल से स्टार्ट होगा और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट सेकेंड मई और ऑनलाइन अप्लाई का एप्लीकेशन सबमिट का लास्ट डेट फाइव मई। दोस्तों उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे। दोस्तों डेट ऑफ करेक्शन, अगर दोस्तों आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करते वक्त आपको लगता है कि कहीं पे गलती हो गया था तो आप साथ ही साथ आपको करेक्ट नहीं कर सकते, इसके लिए आपका स्पेशल डेट दिया गया है, वो है पाँच अप्रैल को ही खुलेगा, पाँच अप्रैल से लेके सत्रह, सॉरी फ्रेंड्स पाँच, the date of application editing, हाँ पाँच अप्रैल, सॉरी फ्रेंड्स पाँच अप्रैल से लेकर आप लोग सत्रह मई तक आप लोग एडिट कर सकते हो। एडिटिंग का ऑप्शन दोस्तों खुला हुआ है, ये भी पाँच अप्रैल से ही खुला हुआ है, माफ़ कीजिएगा आप लोग अगर गलत गलती किए हो तो आप लोग सत्रह मई तक आप लोग एडिट करके खोल सकते हो। दोस्तों मोड ऑफ एप्लीकेशन जो आपको अप्लाई करना होगा W W W dot O S S C dot gov dot in, ये वेबसाइट के थ्रू आप लोगों को अप्लाई करना। No physical copy, no hard copy of application need to submit by the applicant. आपको कोई हार्ड कॉपी और फिजिकल कॉपी सबमिट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ऑनलाइन अप्लाई करना है। दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। मेहनत आप लोगों के लिए करता हूँ, अगर आपको आप लोगों को लगता है कि सही मायने में मेहनत करता हूँ आप लोगों के लिए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत मायने रखते हैं। दोस्तों पढ़ाई शुरू कीजिए, मेरी तरफ से आप लोगों के लिए शुभकामनाएं। अपनी अपनी लाइफ बनाइए, नौकरी कीजिए, बेस्ट ऑफ लक।